एक्सरसाइज 7.5 फाइव में भी आपको टाइम लगेगा सीखने में बेटा, ठीक है ना। चलिए देखिए, आज हमें पढ़ना है आशिक। ये क्या लिखा है, क्या लिखा है ये? आशिक लिखा है ना। तो आप याद रखेंगे 7.5 स्पेशल जो प्रश्नावली है वो इसी पर आधारित है।
Yes sir.
अब आप कहोगे ये क्या चीज़ है, ये याद करने के लिए ट्रिक है, ठीक है ना। ये क्या है, आशिक भिन्न। क्या लिख देंगे इसको, आशिक भिन्न। ये याद करने की ट्रिक है। रियल में अगर देखा जाए तो मैथ के बुक में क्या इसका नाम है, इसका नाम है आंशिक भिन्न। एक जो बिंदी लगाना, बस बिंदी लग जाएगा तो आंशिक भिन्न है, बिंदी गायब तो आशिक भिन्न है। आशिक शब्द आपको लंबे समय तक याद रहेगा क्योंकि आपके समाज में आशिक का एक अलग रोल होता है। हर लड़का इसमें से कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ का आशिक बनेगा ही, कोई कमाने का, कोई खाने का, कोई घूमने का, कोई किसी का, कोई किसी का, है, या होगा ही कोई आशिक इसमें से। तो आंशिक भिन्न के द्वारा हम लोग ये प्रश्नावली कंप्लीट करेंगे। और आंशिक भिन्न एक अलग हिस्सा है, इसको ज़रूरी नहीं है कि आप विस्तार से करें, लेकिन सीखना पड़ेगा। नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ में कभी आपको सिखाया नहीं गया तो यहाँ सीखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो सीख लीजिए पहले आंशिक भिन्न कैसे हम लोग हल करते हैं। जैसे कि पहला सवाल, सवाल भी कराऊंगा और आंशिक भिन्न भी कराऊंगा। एक्स बटे x plus one x plus two. पहला सवाल देखें, एक्स बटे क्या ब्रैकेट में एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू है, करना है इसी का समाकलन 7.5 का पहला सवाल। तो बेटा देखो ध्यान से, किसी सवाल को देख करके पहले तो जानना पड़ेगा कि इसमें हम आंशिक भिन्न यूज करें कि ना करें, ठीक है। कैसे जानोगे कि आंशिक भिन्न का ये सवाल है? दो लक्षण हैं। पहला लक्षण बहुत साफ साफ दिख रहा है कि हर एक चीज अगर नीचे हर कोष्टक में दिया हो, कोष्टक में दिया हो इनटू के रूप में, गुणा के रूप में, ब्रैकेट में दिया ना, दो ब्रैकेट हो, तीन ब्रैकेट हो, चार ब्रैकेट हो, अगर ऐसे दिया है तो वो आंशिक भिन्न का हिस्सा है। ऐसे दिया है मान लो x minus one, x plus two, x plus three, ठीक है, एक्स प्लस फोर, ऐसे अगर दिया हुआ है ब्रैकेट में, ब्रैकेट में, ब्रैकेट में, एक ब्रैकेट, दो ब्रैकेट, तीन ब्रैकेट, चार ब्रैकेट, जितना मन उतना, तो वो इसका हिस्सा है, वो इससे सॉल्व होगा। आप इस एक्सरसाइज फाइव सेवन पॉइंट फाइव में जब बुक में देखेंगे तो आपको सब इसी तरह दिखेगा कि भैया ब्रैकेट ऐसा है। कभी कभी ध्यान दीजिएगा, कभी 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 आपको ब्रैकेट में नहीं दिया रहेगा, मूर्ख बनाया रहेगा। मूर्ख मतलब जैसे मान लो ये दोनों ब्रैकेट है ना, सुनो मेरी बात, ये दोनों ब्रैकेट है, ब्रैकेट बना हुआ है, लेकिन इसका इसमें गुणा कर दिया जाए, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, इन दोनों कोष्टक का आपस में गुणा कर दिया जाए तो क्या आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा ना, ऊपर एक्स रहेगा, नीचे क्या आ जाएगा, X square plus three X plus two. कभी कभी ऐसे भी आ जाएगा, ठीक है, ऐसे। तो ये दोनों ब्रैकेट का गुणा ये चीज है, तो कभी सवाल ऐसे आ जाएगा तभी भी आपको आंशिक भिन्न से ही करना है। इसे आप थोड़ा सा सोचेंगे कि क्या इसका हम गुणनखंड करेंगे तो क्या दो कोष्टक आएगा, इसको चेक करना पड़ेगा। अगर इसका गुणनखंड दो गो कोष्टक आता है तो यही विधि लगाएँगे, अगर इसका गुणनखंड दो गो कोष्टक नहीं आता है तो कल जो मैंने बताया था टेंशन वाली विधि, वो वाला लगाएँगे, कल जो हम पढ़ा रहे थे, ठीक है। तो इसका गुणनखंड यही आएगा क्योंकि मैंने इसी का तो गुणा करके ये लाया है, समझे ना भाई, इतनी बात समझ गए? बताइए, बोलिए, इतनी बात समझ गए? बोलो। अच्छा, एक चीज और है, कभी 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 आपको ऐसे मिल जाएगा, A square minus B square का सूत्र क्या होता है, एक कोष्टक में ए प्लस बी, दूसरे में ए माइनस बी। तो कभी कभी ऐसे आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस नौ लिख के, तो इसको तुम अपने पास से ऐसे करोगे एक्स स्क्वायर माइनस नौ को तीन का स्क्वायर, और ये दोनों इस मामले में ऐसे लिख सकते हैं हम इसको, एक बटे एक्स प्लस तीन और एक्स माइनस तीन, तो ये दो कोष्टक बन गए, यानी ये भी आंशिक भिन्न का हिस्सा है, समझ गए ना भाई। अच्छा, अब आगे चलते हैं, अब आपको सवाल समझाते हैं। अभी तक तो मैंने सिर्फ ये बताया कि आप जानोगे कैसे कि ये आंशिक भिन्न में हल होगा। हाँ, तो अब तो जान गए ना कि ये आंशिक भिन्न में होगा, तो अभी हम समाकलन नहीं करेंगे। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनना कि इसका समाकलन मैं नहीं करूँगा, सिर्फ आंशिक भिन्न वाला काम करूँगा और वो काम आपको सीखना है। आंशिक भिन्न का काम हम सफ़ेद रंग में करने वाले हैं, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, समाकलन का चिन्ह और डीएक्स छोड़ दो, हम सिर्फ आंशिक भिन्न सीखने जा रहे हैं। मैंने समाकलन का चिन्ह शुरुआत से आखिरी से छोड़ा, बराबर। ध्यान दीजिए, ये कितने कोष्टक है नीचे, कमेंट में बताओ, नीचे कितनी बार कोष्टक बना है, कितनी बार कोष्टक बना है? अभी मत पूछने दीजिए, सवाल पूरा होएगा तब पूछेगा कोई। दो बार कोष्टक बना है, इसका मतलब इस इस बटे की लाइन को दो टुकड़ों में तोड़ना है, एक टुकड़ा और प्लस दो टुकड़ा। नीचे जितना कोष्टक उतना टुकड़ा में बटे की लाइन लिखना है। क्लियर? अब पहला टुकड़ा के ऊपर कैपिटल लेटर ए, दूसरा टुकड़ा के ऊपर कैपिटल लेटर बी, अगर तीन टुकड़ा रहेगा तो कैपिटल सी, चार टुकड़ा रहेगा तो कैपिटल डी, जितना टुकड़ा उतना ए बी सी डी बढ़ाते जाओ। समझ गए? अब बटा के नीचे पहला कोष्टक डाल दीजिए, अब उस बटा के दूसरा के नीचे दूसरा कोष्टक डाल दीजिए। ये रूल है, ये नियम है, मैं समझा रहा हूँ, आप जीवन में पहली बार पढ़ रहे हैं सब। तो ये समझ में आया? बोलिए भाई, समझ में आया इतनी बात? इतनी बात समझ में आया? ठीक है, चलो।
यस सर आ गया सर।
हाँ आगे देखिए, अब तो और आसान है, अब तो कक्षा छः में चले जाएँगे हम। देखिए ध्यान दीजिए, बंद कीजिए माइक। अब क्या करना बेटा, इसमें से सिर्फ ऊपर वाला लिखना है, नीचे वाला छोड़ देना है। ऊपर वाला लिखेंगे, सफ़ेद रंग में रहेगा ताकि पता चले। हाँ लिख लिया। और इसमें से सिर्फ ऊपर वाला ले लीजिए ए, और इसके साथ इसके नीचे वाले का गुणा हो जाएगा, तिरछी तिरछा यार। हाँ ए गुणे ए बगल वाला x plus two plus B गुणे ये वाला तिरछी तिरछा यक्स प्लस कितना वन। अब नीचे नीचे का हम क्यों छोड़ दिए, क्यों छोड़े हैं, इधर भी है, देखो ध्यान दो, इधर मैंने नीचे वाला छोड़ा क्यों, क्योंकि इधर वाला नीचे वाला लघुत्तम जब लेंगे तो ये भी x plus one x plus two होगा, ये भी x plus one x plus two है, तो दोनों पक्षों में नीचे नीचे हर हर कट जाएगा। तो कट जाने की वजह से हम छोड़ रहे हैं, वैसे कोई नियम नहीं छोड़ने का, दोनों नीचे सेम चीज़ है ना, तो कट जाएगा, इस वजह से छोड़ दिए, नहीं लिखे हैं। ऊपर वाला इक्वल टू ऊपर वाला मैंने लिख दिया। समझ में आया? कमेंट में बताओ हाँ या ना, जो भी बात बताना कमेंट में बताओ। समझ आया? लाइक डिसलाइक ही कर दीजिए, समझ जाएँगे हम। चलिए अब मज़ा ही मज़ा है यार, देखो इसमें तो तुम लोग एकदम यक्स बराबर ए का गुणा ए यक्स में तो ए यक्स, ए का गुणा टू में तो टू ए, बी का गुणा यक्स में तो बी एक्स, बी का गुणा वन में तो बी एकम बी, बी एकम बी हो जाएगा। ये भी लाइन समझ में आया होगा। अब क्या करना है, यक्स से जुड़ा हुआ पद इकट्ठा और जिसमें यक्स नहीं है वो इकट्ठा, इकट्ठा मतलब एक जगह एक कोष्टक में। देखो ध्यान दो, यक्स बराबर इसमें यक्स लगा हुआ है और इसमें यक्स लगा हुआ है, ध्यान दो, जिसके जिसके साथ यक्स है उनको उनको एक पास रखिए, ऐसे A x plus B x, plus चिन्ह लगा के जिनके जिनके पास यक्स नहीं है उनको उनको लिख लीजिए एक साथ। इसमें देखिए, इसमें यक्स नहीं है, इसमें भी यक्स नहीं है, तो ये दोनों एक साथ इकट्ठा रहेंगे। समझ गए? ऐसा हो गया। यहाँ भी समझ गए होंगे, कोई नया चीज थोड़ी है। हाँ, नया चीज नहीं है बेटा, ये एकदम मस्त चीज है। देखो ध्यान से आगे, x इक्वल टू इन दोनों में क्या चीज़ कॉमन हो जाएगा बेटा, x कॉमन होगा, तो ले लीजिए, बचेगा आपका a प्लस बी। इन दोनों में कुछ भी नहीं कॉमन तो फिर भी एक ब्रैकेट में बंद कर दीजिए ना, हाँ टू ए प्लस बी ऐसे ब्रैकेट में बंद कर दीजिए, ठीक है। यहाँ तक तो भाई सभी लोग समझ गए, मुझे मालूम है। अब इसके आगे का स्टेप जो मैं समझाऊंगा, हाँ पंकज कुमार तो कह रहे हो फिर से बताएंगे, देखो पूरा नहीं फिर से बताएंगे, कोई एक लाइन जहाँ पे दिक्कत हुआ वो पूछ लेना, ठीक है। और अगर नहीं समझ रहे हो तो इसका मतलब है कि यार तुम दस लोगों के बीच में बैठ के पढ़ रहे हो, अकेले नहीं पढ़ रहे हो, एकांत में नहीं पढ़ रहे हो। एकांत में बैठ के पढ़ाई करना बेटे, घर से पढ़ने का मतलब ये थोड़ी हो कि घर भर उसी बेड पे बैठे हो जिस पे तुम बैठे हो, कोई इधर फोन में ही ही कर रहा, कोई उधर ही कर रहा, तुम यहाँ क्लास ले रहे हो। इतना आराम से हर एक चीज़ दे रहा हूँ, समझा समझा रहा हूँ। अब देखिए ध्यान से देखिए, ध्यान से सुनना मेरी बात। जैसे एक नया पेज पे आते हैं, ध्यान दीजिए, जैसे क्या बराबर का चिन्ह है, इधर दो लोग हैं, इधर कौन कौन है, दो लोग हैं, कुछ भी है इधर, मान लो इधर श्याम है और इधर एक है रेखा, तो बराबर के इधर भी जैसे इधर श्याम और रेखा दो लोग हैं, तो आप इधर भी दो लोग की व्यवस्था कर दो, मान लो एक हो गया छः और एक हो गया चार, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो क्या होगा, फर्स्ट वाला फर्स्ट वाले से कंपेयर कर दीजिए, इसका सेकंड वाला इसके सेकंड वाले से कंपेयर कर दीजिए। नहीं समझे आप, फिर से समझो, इसको नहीं समझाते हैं हम, डायरेक्ट सवाल ही समझा देते हैं। देखिए ध्यान दे, इसमें x का गुणांक यहाँ क्या है, a प्लस बी है, और यहाँ पे x का गुणांक वन है।
इस यक्स में कौन छिपा है बेटा? इस यक्स में वन का गुणा छिपा हुआ है, ठीक है? तो अगर हम दोनों पक्षों की तुलना करें, क्या करें? तुलना करें, तुलना करने पर तो a plus B बराबर हो जाएगा इसका बगल का वन। अरे भाई, यक्स का गुणांक ये है और यहाँ यक्स का गुणांक कौन है? एक है। तो यक्स का गुणांक बराबर यक्स का गुणांक, यक्स के बगल वाले को यहाँ यक्स के बगल वाले के बराबर लिखना है, तो a plus B बराबर वन हो जाएगा। A plus B बराबर क्या हो जाएगा? वन। समझे ना? A plus B equal to क्या हो जाएगा? वन। और यहाँ देखिए अचर पद है, इसमें यक्स है ही नहीं, तो यहाँ पर आप अचर पद को लिख सकते हैं ज़ीरो के बराबर, टू ए प्लस बी बराबर ज़ीरो। क्यों लिखेंगे ज़ीरो? बताते हैं। यक्स की तुलना यक्स वाले से कर दिया, अचर की तुलना अचर से करेंगे तो यहाँ अचर पद कोई है ही नहीं, जब कोई नहीं है तो उसको ज़ीरो मान लेंगे, तो टू ए प्लस बी बराबर क्या हो जाएगा? ज़ीरो। क्या हो जाएगा? टू ए प्लस बी बराबर ज़ीरो। ठीक है, माइक दीजिए सर, यहाँ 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 पे पूछना होगा बच्चों को। बताइए यहाँ पर समझ में आ रहा?
नहीं सर एक बार फिर से तुलना करने पर।
यहाँ तुलना करने पर एक बार फिर से समझिए, माइक बंद कीजिए।
आ गया।
देखो ध्यान दो, यहाँ यक्स लिखा है ना, तो यक्स के बगल वाले का तुलना यक्स के बगल वाले से होगा, तो यक्स के बगल में यहाँ कुछ है तो नहीं, लेकिन क्या है, वन छिपा हुआ रहता है, वन। ठीक है, तो यक्स के बगल में जो भी है उसका मान इसके यक्स के बगल वाले गुणांक के बराबर होगा, तो यानी ए प्लस बी बराबर वन, वही मैंने लिखा है। और टू ए प्लस बी की तुलना किसी से नहीं कर सकते हम, क्योंकि बाएँ पक्ष में एक ही पद है, इसका तो तुलना हो गया, अब कुछ बचा ही नहीं इधर कि हम दूसरे की तुलना करें, तो इसको ज़ीरो के बराबर लिख देंगे, टू ए प्लस बी बराबर ज़ीरो। अब समझे? माइक दीजिए सर, नहीं समझेंगे फिर बताएँगे।
Yes sir.
Yes sir yes.
समझ में आ गया?
यस सर यस हो गया।
अच्छा ठीक है, अब चलते हैं आगे, ध्यान दीजिए, कैपिटल ए बी का मान निकालना है। रुक जाओ, बंद कर दिए सर, हम्म, रिमूव कर दीजिए। देखो ध्यान से देखो, टू ए प्लस बी उधर जाएगा क्या होगा, माइनस बी होगा ना, टू ए बराबर प्लस बी उधर गया माइनस बी।
तो ए बराबर क्या हो जाएगा? माइनस बी टू आ जाएगा इसके नीचे बटे में दो। तो ए का मान माइनस बी बटे दो आ गया। और ये आपका समीकरण नंबर एक, ये आपका समीकरण नंबर दो। तो समीकरण एक में ए का मान रख दीजिए। समीकरण एक में ए का मान रखने पर तो ए की जगह पर क्या रखना? माइनस बी बटा दो। इस ए की जगह पर क्या आ गया? माइनस बी बटे दो, क्योंकि ए का मान माइनस बी बटे दो है, यहाँ देखिए। और प्लस बी बराबर वन, प्लस बी बराबर क्या? वन। देखो बेटा, इसी लाइन में हम ए का मान माइनस बी बटे दो रखे हैं तो यहाँ ए की जगह क्या आ गया? माइनस बी बटे दो और प्लस बी बराबर वन बचा था, वही मैंने लिखा प्लस बी बराबर वन। अब दो का गुणा बी में कर लीजिए। दो का गुणा बी में करोगे तो माइनस बी प्लस दो गुणे बी क्या हो जाएगा? दो बी। और वन टू बराबर वन तो दो बी में से एक भी घटेगा तो बी बटे दो, बी आ जाएगा। दो बी में से एक भी घट जाएगा तो बी आएगा बी बटे दो बराबर वन। तिरछी तिरछा गुणा कर लीजिए तो बी एकम बी बराबर दो एकम दो, ठीक है। बी का मान दो आ गया। बी का मान आप यहीं रख दीजिए, चाहे समीकरण नंबर दो में रख दीजिए, चाहे एक में रख दीजिए, कहीं रख दीजिए। बी बराबर दो समीकरण नंबर दो में रख देते हैं, चाहे एक में, जिसमें आप मन करे एक में रख दो, समीकरण एक में रखने पर। तो बी का मान दो रखेंगे यहाँ पे तो ए प्लस दो बराबर एक, ए प्लस दो बराबर एक, ए बराबर एक प्लस दो उधर जाएगा माइनस दो, तो ए बराबर जाएगा माइनस वन, एक में से दो घटेगा माइनस वन। तो आपको क्या मिल गया? अतः ए बराबर क्या मिला? माइनस वन, बी बराबर क्या मिला? प्लस का टू। चलिए, ए का मान माइनस वन, बी का मान प्लस टू। ये समझ में आया? ये सब मान बताइए जरा, बताइए फटाक से।
बार और सर ये वाला लाइन एक बार और सर ये वाला
बता दीजिए।
यही से, यही से ना,
सर नहीं सर समीकरण ए का मान रखने पर।
नहीं सर ऊपर से।
समीकरण नंबर एक दो से ना।
ए का मान रखने पर जहाँ से।
देखो फिर से समझाएँगे नहीं, फिर से बता दे रहे हैं, दूसरे तरीके से बता दे रहे हैं। ये थोड़ा सा बड़ा भी हो गया ना। चलो सीधे हम क्या करेंगे, ऐसे लिख देंगे, घटा देंगे। ऊपर वाले लाइन में से नीचे वाले लाइन को क्या करना, घटा देना है। तो ए में से टू ए घटाएँगे, ए में से टू ए, ऐसे दिमाग में रखना, ए माइनस टू ए लिख रहा हूँ। ए में से टू ए घटाने का मतलब ए माइनस टू ए, दिमाग में ऐसे सोचना है, ए माइनस टू ए, तो ए माइनस टू ए घटेगा तो माइनस ए आएगा ना, माइनस ए आएगा। तो ए में से टू ए घट गया तो माइनस ए आ गया। अब बी में से बी घट गया तो ज़ीरो। अरे यार बी में से बी घटाओगे ज़ीरो तो ज़ीरो लिखेंगे ही नहीं। बराबर वन में से ज़ीरो घटाओगे तो कितना आएगा? वन आएगा। इधर का माइनस उधर ढकेल दीजिए तो ए बराबर माइनस उधर जाएगा तो जाएगा माइनस वन, ठीक है। ए का मान माइनस वन आ गया। ए का मान माइनस वन समीकरण नंबर एक में रख दो। समीकरण एक में ए का मान रखने पर तो ए की जगह पर माइनस वन रखना कहाँ? समीकरण नंबर पहला लाइन में। इस लाइन में क्या रखना? जहाँ पे ए होगा वहाँ पे माइनस वन रखिएगा, बाकी चीज़ जैसे वैसे लिख दीजिएगा। तो ए की जगह पर क्या रखोगे? माइनस वन प्लस बी बराबर वन प्लस बी बराबर वन, तो बी बराबर वन, ये माइनस वन उधर जाएगा प्लस वन, बी बराबर प्लस टू। तो ए बराबर क्या आ गया है? ध्यान दीजिए, यहाँ माइनस वन आया है और बी बराबर क्या आ गया? यहाँ देखिए टू आ गया। आया समझ में? ये थोड़ा छोटा विधि था उससे। ए और बी का मान आ गया, इतना आएगा। अभी समाकलन कहाँ हुआ? अभी तो आंशिक भिन्न चल रहा है, अब समाकलन होगा। ठीक है अनमोल जी, चलिए अब देखो समाकलन अब होगा। अभी तो सवाल में आंशिक सीखे हो आज तुम लोग, आंशिक भिन्न सीखे हो ना? हाँ, आपको अभी हम ये सिखा रहे थे आंशिक भिन्न, व्हाइट कलर में जितना वो आंशिक भिन्न है, ध्यान दीजिए। अब मैं आपको समाकलन बता रहा हूँ कैसे होगा। आप जब कॉपी में, बोर्ड की कॉपी में लिखिएगा तो इसके नीचे ही हल करिएगा। पेज खत्म हो जाए तो पलट के दूसरे पेज पे जाइए। हम क्या कर रहे हैं, हम बगल में लिख रहे हैं, आप बगल में न लिखिएगा क्योंकि आप लिखेंगे बहुत गंदा लिख देते हैं आप, आपकी राइटिंग बहुत गंदी मैथ की, तो गंदे के बगल में एक और गंदगी, तो बहुत ज़्यादा गंदगी हो जाएगा एक ही पेज पे। तो इस नाते आप इसके नीचे ही लिखिएगा। हम समझाने के लिए यहाँ लिख रहे हैं क्योंकि इसकी ज़रूरत है मुझे समझाने के लिए। ये सब आता भैया चार छः पाँच आठ नंबर का भी आएगा, लेकिन चार नंबर से ऊपर का ही है ये। देखो जिस लाइन में आप ये चीज़ लिखे हैं, ध्यान दीजिए, जिस लाइन में आप A capital A capital B लिखना शुरू किए थे उसी लाइन को पकड़ लेंगे, उसी लाइन को क्या कर लेंगे, पकड़ लेंगे। ऐसे लिखेंगे, ध्यान दीजिए, एक्स बटे x minus one plus one है ना, वही चीज़ लिख रहा हूँ मैं, यही लाइन पूरा लिखूंगा। X plus one x plus two बराबर ए की जगह पर ए का मान देख लो, क्या माइनस वन माइनस वन बटे क्या चीज़ है, x plus one plus B की जगह बी का मान यहाँ से देख लो क्या दो है, तो बी की जगह लिख देना दो, बटे के नीचे वही रहेगा एक्स प्लस टू समझे कि नहीं समझे? ये लाइन फ़र्स्ट जो पीली लाइन है, ये इसी लाइन को मैं लिख रहा हूँ, बस ए और बी की जगह पर ए और बी का मैंने मान रखा है। क्लियर? अब क्या कर देना, ध्यान से सुनिए मेरी बात। अब दोनों पक्षों में समाकलन का सिंबल लगा देना है। देखिए ध्यान से कैसे लगेगा। ऐसे ऐसे ऐसे, कोष्टक में बंद करिए, लास्ट में डी एक्स, ठीक है? समझ गए ना? दोनों पक्षों में समाकलन का सिंबल मैंने अटैच कर दिया व्हाइट कलर के। व्हाइट कलर में जो भी लिखा हो समाकलन करने के लिए। अब क्या होगा बेटा, ये जो लिखा हुआ है ना, <clears throat> इसको छेड़िएगा नहीं, नीचे लिखते जाना है, इसको बदलना नहीं, नीचे लिखते जाना है। आपको मैंने सूत्र याद कराया था क्या, एक बटे एक्स का समाकलन, कोई बताए कमेंट में, एक बटे एक्स का समाकलन, एक बटे एक्स का क्या होता है, लॉग एक्स, एक बटे टी का लॉग टी, तो एक बटे एक्स प्लस वन का भी लॉग एक्स प्लस वन क्या होगा, लॉग एक्स प्लस वन। <coughs> समझ गए? एक बटे एक्स प्लस टू का लॉग एक्स प्लस टू, तो बेटा एक बटे एक्स प्लस वन का क्या हो जाएगा, लॉग एक्स प्लस वन, ऊपर माइनस चिन्ह है तो तुम माइनस लगा लो यहाँ, प्लस दो बटे एक्स प्लस दो का, अरे यहाँ समझो ऐसे यार गुणे एक लिखा है, यहाँ समझो दो के बगल में गुणे में एक है, तो एक बटे एक्स प्लस टू का क्या हो जाएगा, लॉग एक्स प्लस टू, एक बटे एक्स प्लस टू का क्या हो जाएगा मेरे भाई, लॉग एक्स प्लस टू, और ये जो दो बगल में छोड़ा है यहाँ लिख दीजिए ऐसे, समझे, लास्ट में जोड़ देंगे सी, लास्ट में जोड़ देंगे क्या चीज़, सी जोड़ देंगे, ठीक है। हाँ ये समझ में आया सबको? सूत्र देखो समाकलन का एकदम अंतिम में यूज हुआ है, लाग वाला, ठीक है। अच्छा हेमेंद्र भाई, अब देखिए ये जो जैसा है वैसा इसको लिखते रहना है, एक्स बटे x plus one x plus two ऐसे डी एक्स। ध्यान से देखिए, पहले हम प्लस वाला लिखते हैं, इसमें लाग में अगर कोई संख्या माइनस की है शुरू में है, बराबर के चिन्ह के बाद पहला जो पद होता है ऋणात्मक नहीं लिखते हैं, धनात्मक वाला लिख लो, two log x plus two पहले लिख लो, बाद में इसको लिख लो माइनस वाले को, ठीक है, minus log x plus one, ठीक है, प्लस सी, यही आंसर है। अगर ये आंसर नहीं आए तो क्या करेंगे, अगर ये उत्तर न दिया हो तो जानते हो क्या दे, देगा उत्तर, ये अंश में रहेगा और ये हर में रहेगा, जिसके पहले माइनस लगता है वो हर में जाता है और जिसके पहले प्लस रहेगा वो अंश में जाएगा, तो यानी ऐसे हो जाएगा। ये ध्यान से देखिए, लाग लिखेंगे एक के बार, यक्स प्लस टू ऊपर हो जाएगा, और जिसके पहले माइनस लगा है उसका उसका जो ये पद है लाग के बाद वाला वो नीचे हो जाएगा, यक्स प्लस वन ऐसे नीचे, और ये दो घात है इसके ऊपर चढ़ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। आंसर में ये भी हो सकता है, तो देख लीजिए आपके बुक में आंसर में क्या है, मैं ये देख लेता हूँ। अच्छा यही है, ये वाला। तो ये लाग का नियम है, नीचे वाला जो लिखा हूँ लाग का नियम है। लाग के नियम में क्या होता है, लाग के पहले वाला इसके ऊपर घात बन जाता है, तो देखिए यहाँ घात बन गया, प्लस वाला ऊपर अंश में, माइनस वाला पद हर में चला जाता है, ठीक है। ये लाग का नियम कहता है। समझ में आया सबको? समझ में आया सबको? बताइए, बताइए भाई।
Yes sir.
चलिए तो मित्रों देखिए, आपको मैंने जो समझाया वो बहुत ही बारीकी समझाया है, क्योंकि आपको ये सिखाना मेरी मजबूरी थी। आंशिक भिन्न का पार्ट वाइट कलर में है, सिर्फ समाकलन का पार्ट येलो कलर में है। अब आप देखें समाकलन के सवाल में ज़्यादा काम आंशिक भिन्न का है, थोड़ा सा काम समाकलन का है, ठीक है। इनको ऐड मत करिए, ज़्यादा काम आंशिक भिन्न का है, थोड़ा काम समाकलन का है। आगे आते और भी सीखते हैं, तीन चार सवाल आंशिक भिन्न का सीख लो, इसमें से एक सवाल आएगा यार। हाँ, इस प्रश्नावली से एक सवाल तुम्हारे नसीब में है, सच बोल रहा हूँ। ये देखो, ये तो बड़ा आसान है, ज़्यादा दिमाग का दही नहीं लगाना है। देखिए कैसे, एक बटे एक्स स्क्वायर माइनस नौ को लिख देंगे तीन का स्क्वायर, फिर क्या होगा, एक बटे ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का सूत्र, एक कोष्टक में ए प्लस बी, दूसरा में ए माइनस बी, ये दो कोष्टक में हो गया। आंशिक भिन्न लगा लीजिए, समाकलन का चिन्ह छोड़ दीजिए, व्हाइट कलर में आता है आंशिक भिन्न हमारा, ठीक है। अभी दो कोष्टक है तो दो टुकड़ा में बटा की लाइन, बीच में रहेगा प्लस, ऊपर रहेगा ए, ऊपर रहेगा बी, नीचे रहेगा पहला के नीचे पहला ब्रैकेट, दूसरा के नीचे दूसरा ब्रैकेट। यहाँ पे कोष्टक लगाना जरूरी नहीं है, लगा भी देंगे तो भी गलती नहीं है, नहीं लगाएंगे तो भी गलती नहीं है। अब क्या करेंगे, धड़ाधड़ देखिए, देखिए अब सिर्फ ऊपर वाला लिखेंगे वन, ऊपर वाला लिखेंगे वन इक्वल टू ऊपर वाला ए, इसके साथ इसका गुणा एक्स माइनस तीन का प्लस बी, इसके साथ इसका गुणा एक्स प्लस तीन का, ठीक है। तो वन बराबर ए का एक्स में गुणा करो ए एक्स माइनस तीन ए, बी का एक्स में करो बी एक्स प्लस तीन बी, समझ गया। एक्स एक्स वालों को पास पास रखिए, पास पास रखेंगे नहीं, पिछली बार रखे थे, इस बार डायरेक्ट कर रहे हैं क्या, दोनों में से एक्स कॉमन ले लीजिए ना, बात तो वही हुआ।
ए बचेगा, एक्स के बगल में बी है तो बी बचेगा। इन दोनों को पास पास रख लीजिए, माइनस तीन ए प्लस तीन बी। तुलना करिए, इधर एक्स का कोई पद है? नहीं है ना? तो जब यक्स वाले की तुलना यक्स वाले से होगी तो यक्स वाला है ही नहीं, तो जो नहीं है वही ज़ीरो के बराबर लिखना है। पिछले सवाल में क्या था? ध्यान दो, पिछले सवाल में क्या था? यक्स था तो इसको हम ज़ीरो के बराबर लिखे थे, अचर पद को। टू ए प्लस बी को देखिए ज़ीरो के बराबर लिखा हूँ। इस बार क्या है? यक्स ही नहीं है तो यक्स वाले को ज़ीरो के बराबर, यानी ए प्लस बी को ज़ीरो के बराबर। तुलना करने पर ए प्लस बी बराबर क्या हुआ? ज़ीरो। और अचर पद बराबर अचर पद, यानी ना इसमें यक्स है ना इसमें यक्स है, तो ये बिना यक्स वाला चीज बिना यक्स वाले पद के बराबर रहेगा, यानी कांस्टेंट is equal to constant, अचर पद बराबर अचर पद। तो क्या बोलेंगे? माइनस तीन ए प्लस तीन बी बराबर क्या? वन। ठीक है, यहाँ से ए का मान निकालोगे अगर तुम, ध्यान से देखो, ए का मान निकालो तो क्या आएगा? माइनस बी आएगा। समीकरण नंबर एक बना लो इसको, ऊपर वाला समीकरण नंबर एक, नीचे वाला दो, तो ए प्लस बी बराबर ज़ीरो है ना, तो ए बराबर क्या हो जाएगा? माइनस का बी। तो ए का मान माइनस बी इसमें रख दो, ए की जगह माइनस बी इसी वाले में रखो इस लाइन में दो नंबर में, तो माइनस तीन, ए की जगह क्या रखना? बी, माइनस बी, तो ऐसे लिखेंगे माइनस बी प्लस तीन बी बराबर वन। तो देखो माइनस गुणे माइनस प्लस तीन बी, अरे माइनस गुणे माइनस प्लस हो जाएगा, और तीन गुणे बी तीन बी, ये भी तीन बी है बराबर ज़ीरो, तीन बी तीन बी छः बी हो जाएगा बराबर ज़ीरो, बराबर ज़ीरो नहीं यार वन है ना, बराबर वन वन, तो बी बराबर क्या हो जाएगा? वन अपान सिक्स। बी बराबर क्या हो गया? वन अपान सिक्स। तो बी का मान यहाँ रख दो इस वाले बी की जगह पर, बी की जगह एक बटे छः यहाँ रख दो, तो ए बराबर माइनस में बी है तो माइनस में एक बटे छः। देखो बी का मान एक बटे छः कहाँ आया? यहाँ, तो यहाँ तो माइनस पहले से था, तो ए का मान माइनस एक बटे छः और बी का मान आपने यहाँ से लिखा है प्लस का एक बटे छः। ये समझ में आया सबको? इसको थोड़ा फास्ट किए हैं, फास्ट किए थोड़ा आसान था ज़्यादा। चलिए अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। सवाल की शकल देखो, समझाने के लिए मैं साइड में ही लिखूंगा, तुम लोग नीचे साइड में लिखना मत, कॉपी में नीचे लिखना। वही लाइन पकड़ते हैं जिसमें कैपिटल ए कैपिटल बी हमने लिखा था, पकड़िए इसी को। क्या लिखना? एक बटा यक्स प्लस तीन और एक्स माइनस तीन बराबर कैपिटल ए का मान यहाँ से देख लो, माइनस का एक बटे छः। देखो यहाँ माइनस का एक बटे छः ऐसे लिख लो शुरुआत में, इंटू वन बटे एक्स प्लस तीन। नहीं समझे होंगे आप, मैं बताता हूँ। एक ही जगह पर हमको लिखना चाहिए था माइनस एक बटे छः। अभी मैं लिख के समझा दूँ, ज़्यादा होगा एक लाइन, लेकिन समझाना ही पड़ेगा। देखो ए ऊपर है, ऊपर है ना, तो ए का मान क्या है, माइनस एक बटे छः ऊपर, ऐसे लिखो, माइनस एक बटे छः ऊपर हुआ, बटा के नीचे एक्स प्लस तीन है, ऐसे। बी का मान कितना है, एक बटे छः प्लस का, और बटा के नीचे एक्स माइनस तीन है। अब तो तुम लोग समझ रहे हो ना मान कैसे रखा हूँ, अब समझ गए। तो अब देखो एक बटे छः को बगल में यहाँ उतार लीजिए, कैसे यार, जैसे मान लो दो बटे एक्स लिखा है तो इस दो को चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, दो गुणे एक बटे एक्स, दो बटे एक्स को चाहो तो दो को यहाँ साइड में उतार लीजिए, एक अपने पास से यहाँ लिख दीजिए, क्योंकि एक तो हर जगह रहता ही है। तो हम इस चीज़ को ऐसे लिखने जा रहे हैं तो ऐस, इसको भी ऐसे ही करने जा रहे हैं। माइनस एक बटे छः आ गया यहाँ, और यहाँ अपनी मर्जी से एक लिख दीजिए, एक बटे एक्स प्लस तीन प्लस एक बटे छः आ गया, और एक बटे एक्स माइनस तीन। समझ गए सब लोग? ये समझ गए सब लोग? बोलिए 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 बोलिए, कुछ हुआ नहीं, वो ऊपर की चीज नीचे उतार दिया हूँ बगल में, बस ऊपर एक बटे छः था ना, बगल में कर दिया हूँ भाई। अब आगे समझ जाओगे। दोनों पक्षों का Integration करने जा रहा हूँ, ठीक है। दोनों पक्षों का क्या करने जा रहा हूँ, Integration यानी समाकलन। अब देखो कितना आनंद आएगा अब तुम लोगों को, आनंद के मारे Integration का सिंबल एक बटे एक्स प्लस तीन एक्स माइनस तीन डी एक्स बराबर अचर पद है, इसको बाहर निकालो ऐसे एक बटे छः Integration का सिंबल एक बटे एक्स प्लस तीन डी एक्स, इसका भी अलग, एक बटे छः बाहर निकाल दो, अचर पद है, Integration का सिंबल एक बटे एक्स माइनस तीन डी एक्स। देखो तुम लोग सोच रहे हो ना कि सर जी इसमें इकट्ठा कोष्टक लगा दिए थे आप, एक बार डी एक्स लगाए तो इकट्ठा नहीं लगा करके आप दो टुकड़ा में है ना, तो दो टुकड़ा में दो बार अलग अलग लिख सकते हो, इसका समाकलन अलग इसका अलग, दो टुकड़ा यानी दो बार समाकलन तो होना ही है। तो अब क्या होगा, बराबर के नीचे बराबर, माइनस एक बटे छः जैसे है वैसे रहेगा, एक बटे एक्स का समाकलन लाग एक्स, तो एक बटे एक्स प्लस तीन का समाकलन लाग एक्स प्लस तीन।
और एक बटे छः अचर पद ऐसे रहेगा। एक बटे एक्स माइनस तीन का समाकलन लाग एक्स माइनस तीन, ठीक है? समाकलन तो रटवाया हूँ आपसे, एक बटे एक्स का लाग एक्स, बिना कहे आपको याद है तो एक बटे एक्स प्लस तीन का लाग एक्स प्लस तीन, एक्स माइनस तीन का लाग एक्स माइनस तीन हो गया। अब एक काम कर भाई, एक बटे छः, एक बटे छः दोनों में से कॉमन लेके निकाल लो, ले लिया कॉमन, तो क्या बचेगा? पहले प्लस वाला लिखिए, ये माइनस का है ना, पहले ओके लिखो प्लस वाले को, लाग एक्स माइनस तीन, उसके बाद माइनस वाले को लिखते हैं, माइनस में लाग एक्स प्लस तीन, ठीक है, इतना समझ में आया। अब क्या होगा, अब ध्यान से देखिएगा, कुछ होगा नहीं, मैंने अभी बताया था पिछले सवाल में क्या बताया था, पिछले सवाल में आप देखेंगे तो मज़ा आ जाएगा आपको। बोला था कि प्लस वाला ऊपर और जिसके बाद माइनस लगा हो वो नीचे, तो इसमें भी ये प्लस में है तो एक्स माइनस तीन ऊपर रहेगा और ये चीज़ के पहले माइनस है यानी ये नीचे रहेगा। तो एक बटे छः जहाँ है वहाँ लिख लीजिए। हे भगवान, हाँ एक बटे छः लिख लिया आपने, लाग लिखिए, कौन ऊपर, प्लस वाला, यहाँ प्लस है तो एक्स माइनस तीन ऊपर रहेगा, और इस लाख के पहले माइनस है तो इसके बाद वाला नीचे आएगा, ऐसे। सही है, समझ में आ गया सबको? माइक दीजिए सर, कमेंट भी दिखाइए बच्चे का।
Yes sir.
जी सर।
नरगिस को भी आ गया।
सर वेक्टर कब से पढ़ाना स्टार्ट करेंगे?
कौन सा?
वेक्टर।
और इसके बाद आगे वेक्टर पड़ेगा। वेक्टर सीधे पढ़ना हो तो बीच में मत पढ़िए, जब वेक्टर शुरू होगा तब आ जाइएगा।
वो नहीं सर, जैसे हमको लग रहा था उसको जैसे इसके बाद स्टार्ट करेंगे कि जैसे उसको लास्ट में स्टार्ट करेंगे?
नहीं नहीं, ये समाकलन के बाद सातवां चल रहा है, सातवां के बाद आठवां चलाएंगे, फिर नौवां चलाएंगे, फिर दसवां वही है, ग्यारहवां वही है, ऐसे चलेगा।
ठीक है।
वो सब दो दो दिन का सवाल है यार, वेक्टर सेक्टर में ज़्यादा दिन नहीं लगाना दिमाग। नाइन्टी सिक्स वीडियो भेजा हूँ ना, उसमें वेक्टर ऐसा पढ़ाया हूँ कि ज़िंदगी भर नहीं भूलेगा, देख लेना खोज करके।
ठीक है सर।
जी सर।
सर क्लास में अभिषेक है कि नहीं?
इसमें लड़का बोला है, सातवां पूछ रहा है लड़का क्लास में, अभिषेक, अभिषेक शर्मा एक अभी नहीं, अभिषेक पटेल हैं एक।
सर तीसरा करा दीजिए।
क्या सात नंबर बता दूं?
नहीं सर तीसरा नंबर डालिए डालिए।
तीसरा क्या ऐसे तो होगा, तीसरा भी नीचे तीन कोष्टक है, तीन बार एबीसी बन जाएगा। हम्म आंशिक भी नहीं, उसका कठिन है।
सतवां पूछा एक लड़का। चलो तीसरा का आंशिक भिन्न मैं कर दे रहा हूँ जल्दी से, ठीक है, बाकी तुम कर लेना। क्या है थ्री एक्स माइनस वन बटे x minus one two three. चलिए भाई आंशिक भिन्न करते हैं इनका, ठीक है। नीचे कितना टुकड़ा, तीन, तो तीन टुकड़ा, एक दो तीन, प्लस प्लस तीनों का ए बी सी लिख दो, ए बी सी, पहला कोष्टक पहला के नीचे पहला कोष्टक, दूसरा दूसरा, तीसरा तीसरा, ठीक है। अब क्या करेंगे, आंसर लिखेंगे, सिर्फ ऊपर वाला लिखेंगे, ए इंटू, अब ए के साथ इसका भी गुणा और इसका भी गुणा, दोनों का गुणा ए के साथ आएगा, ये रूल होता है, एक्स माइनस दो और एक्स माइनस तीन प्लस बी के साथ, बी के नीचे जो है उसको छोड़ के बाकी दोनों का गुणा हो जाएगा, यानी एक्स माइनस वन का एक्स माइनस तीन का। सी के साथ सी के नीचे वाले छोड़ के बाकी इन दोनों का हो जाएगा, एक्स माइनस वन का एक्स माइनस दो का, ठीक है। आइए, ज़्यादा कठिन सवाल है, आंशिक भिन्न है, इन सब का गुणा कर लो। एक और तरीका है इसके अलावा बता दें, छोटा तरीका या बड़ा, दोनों एक समान है, दोनों एक समान है, दो तरीका है इसको हल करने का। तो जो आपको आ
सर दूसरा वाला बताओ।
बता दीजिए सर दूसरा को।
दूसरा वाला मेथड भी बता दें।
बताइए।
देखो कितना कोष्टक है यहाँ, x minus one, x minus two, x minus three. तो एक बार आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, एक्स माइनस वन बराबर जीरो से, ये बात इसके लिए लिखेंगे, एक बार यही बात इसके लिए, एक बार यही बात इसके लिए, एक बार लिखेंगे एक्स माइनस वन बराबर जीरो तो थोड़ा काम कर लेंगे, फिर अगली बार लिखेंगे एक्स माइनस दो बराबर जीरो, फिर थोड़ा और काम कर लेंगे, फिर अगली बार लिखेंगे एक्स माइनस तीन बराबर जीरो तो थोड़ा और काम कर लेंगे। तो जितनी बार रखेंगे उतनी बार मान आता जाएगा। अभी देखो आएगा कैसे, एक्स माइनस वन बराबर जीरो से तो माइनस वन जब दाहिने पक्ष में आएगा तो क्या आ जाएगा, प्लस वन आएगा ना। अरे यार माइनस वन दाहिने पक्ष में आएगा तो माइनस वन इधर आएगा, प्लस वन होगा कि नहीं होगा, होगा ना, तो एक्स बराबर प्लस वन हो गया। तो ये लाइन आपको ध्यान में रखना है, ठीक है।
जो घेर दिया हूँ बॉक्स में, इसी को ध्यान में रखना है। तो चलिए, ये जो पहली लाइन है बार बार इसका यूज़ करना है। जहाँ पे x माइनस वन है, वहाँ पे क्या हो जाएगा? ज़ीरो। और x बराबर, जहाँ सिर्फ़ x है, वहाँ क्या रखना? एक। क्या यार हाथ उठा रहा कौन? हम्म? गोलू बताओ,
गुरु जी ज़्यादा विधि बताओगे भटक जाऊँगा।
क्या चीज़?
एक ज़्यादा विधि मत बताओ सर वही विधि लगाओ। दो चार बताओगे सर भटक जाएँगे हम।
नहीं नहीं, जैसे जब दो दो कोष्टक का मल्टीप्लाई रहे तो यही विधि ज़्यादा अच्छी रहेगी। यहाँ देखो दो दो कोष्टक है, दो दो कोष्टक का मल्टीप्लाई आ गया, दो दो कोष्टक में आ गया, तीन तीन कोष्टक में आया, तो ये विधि सही है।
तो सर अभी सर इसी इसी
और इसके पहले के सवाल में सुनो, यहाँ पर एक एक कोष्टक था, ठीक है ना?
सर इसी विधि पर लगवाना आप।
जब हम आंशिक भिन्न यहाँ वाला निकाल रहे थे, देखो
हाँ सर। हाँ वो तो एक दो कोष्टक एक कोष्टक था।
यहाँ एक के साथ सिर्फ़ एक ही कोष्टक है, बी के साथ सिर्फ़ एक ही ब्रैकेट है, तो ये सही है तरीका।
हाँ सर। हाँ हाँ।
और जब आपका यहाँ एक के साथ दो को कोष्टक है, दो दो को कोष्टक है, तो ये सही तरीका है, ठीक है।
ठीक है गुरु जी ठीक ठीक है।
सर जैसे इस तरह किए यक्स
रिकॉर्डिंग
ठीक है।
मानकर उसको भी ऐसे कर सकते हैं ना सर?
हाँ उसको भी कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग
ठीक है गुरु जी हाँ वीडियो रिकॉर्ड कर देना।
वीडियो रिकॉर्ड हो रहा पड़ेगा, आपको मिल जाएगा, आज ही मिल जाएगा।
ठीक है ठीक ठीक है गुरु जी।
और रिकॉर्डिंग देखना बार बार, मेरी बात समझो, बहुत आसान है। तो x माइनस वन ज़ीरो है, x माइनस वन क्या ज़ीरो है, और जहाँ x रहेगा वहाँ पे प्लस वन लिखना। तो इसमें सिर्फ क्या रखोगे, प्लस वन। बाएँ पक्ष में x का मान क्या लिखा है, वन रख दो। तो x का मान वन रखो, तीन गुणे, पीला कलर से इसको लिखता हूँ, तीन गुणे वन और माइनस वन, ठीक है, बराबर ए गुणे, ध्यान दो, x माइनस वन अगर इन दोनों में से कोई है तो मान नहीं रखना है, क्योंकि ये तो जीरो बना देगा। ये दोनों x माइनस वन नहीं ना है, देखो x माइनस वन का मान जीरो है, तो इसमें x माइनस वन कहीं नहीं है तो x का मान एक रखेंगे, ठीक है। तो एक रखो, एक माइनस दो, एक माइनस तीन प्लस बी, इसमें कहीं x माइनस वन है, बोल के बताओ, इसमें x माइनस वन है कहीं?
हाँ सर है।
है सर है।
तो सर ज़ीरो हो जाएगा सर।
अगर है तो जीरो हो जाएगा, x माइनस वन का मान जीरो, तो बी गुणे जीरो पूरा जीरो लिख दूँगा, दिमाग लगाएँगे नहीं, बी गुणे जीरो।
ज़ीरो कर दो।
सी लिख दो, x माइनस वन कहीं है? हाँ है, तो इसको भी जीरो कर
है सर है।
ये भी ज़ीरो हो जाएगा। माइनस कर ज़ीरो कर दो।
तो यानी जिसमें है उसको जीरो, और जिसमें नहीं है उसमें ये वाला मान रखना है, समझ गए ना? इन दोनों में नहीं था तो मैंने ये मान रखा, इन दोनों में x माइनस वन है तो इन दोनों को जीरो बना दिया। यही आसान काम है, तीन एक कम तीन माइनस एक, और यहाँ एक में से दो जाएगा, क्या आएगा माइनस वन, एक में से तीन जाएगा माइनस दो, तो माइनस वन गुणे माइनस दो क्या आएगा प्लस दो ए।
और ये सब ज़ीरो हो गया, ज़ीरो हो गया, सी गुणे ज़ीरो ज़ीरो, बी गुणे ज़ीरो ज़ीरो, लिखना ज़रूरी है नहीं। तीन में से एक जाएगा दो, बराबर दो ए ए का मान का दो बटे दो, बराबर ए ए बराबर आ गया क्या? एक आ गया। समझ गया ना? एक बार ज़ीरो रखने से एक आ जाएगा। अब इसी तरह से इसको करेंगे।
सर आप पूरा इसे हल कर देना।
हम हम पूरा कर रहे हैं।
हो जाएगा सर। सर हो जाएगा।
ध्यान दो। हम पूरा इस सवाल करवा रहे हैं, घबराओ मत। ध्यान दो बेटा। देखिए, इसी तरह से फिर से मैं क्या लिखूँगा आपकी बार एक्स माइनस दो बराबर ज़ीरो। क्या लिखूँगा? एक्स माइनस दो बराबर ज़ीरो से एक्स बराबर क्या आ जाएगा? माइनस दो उधर जाएगा प्लस दो। इसको घेर दिया हूँ। अब इसी लाइन में सफ़ेद वाली लाइन में रखने हैं। क्या रखना? एक्स का मान दो। तो तीन दूना छः होगा, छः में से एक घटेगा पाँच। डायरेक्ट लिख दो क्या पाँच? एक्स का मान दो रखोगे तो तीन गुणे दो, तीन दूना छः हुआ। और छः में से एक घट गया, पाँच आ गया, बराबर। एक्स माइनस दो लिखा है यहाँ पे। तो इसमें एक्स माइनस दो है क्या? है तो ज़ीरो लिख देंगे। प्लस बी, इसमें भी एक्स माइनस दो है? नहीं है। तो नहीं है तो एक्स का मान दो रखना वहाँ पे। तो क्या हो जाएगा? दो माइनस एक, और फिर दो माइनस तीन प्लस सी इसमें कहीं एक्स माइनस दो है? है तो तो अगर है तो ज़ीरो रख दीजिए। तो ये ज़ीरो हो गया और ये ज़ीरो हो गया। दो में से एक जाएगा एक और दो में से तीन जाएगा माइनस एक। तो माइनस वन गुणे प्लस वन तो ये हुआ माइनस वन और माइनस वन गुणे बी माइनस बी। पाँच बराबर माइनस बी तो बी का मान आ गया माइनस पाँच। इधर का माइनस इधर आ गया, बी बराबर माइनस पाँच आ गया, ठीक है? ये समझ में आया? बी का मान माइनस पाँच। एक बार और रखना एक्स माइनस तीन तो सी का मान आ जाएगा, ठीक है? अनमोल जी, <clears throat> माइक बंद करके रखें, जिनको नहीं बोलना माइक बंद ही रखें। अगली लाइन में इधर रख देते हैं, समझाने के लिए इधर। देखो चला, एक्स माइनस तीन बराबर ज़ीरो से क्या आएगा? एक्स बराबर प्लस तीन आएगा, माइनस तीन उधर या प्लस तीन। <clears throat> यहाँ रखो तीन गुणे तीन तीन त्रिका नौ नौ में से एक घट जाएगा आठ। क्या आएगा? आठ। क्या आएगा भाई? आठ बराबर एक्स माइनस तीन कहाँ कहाँ है उसको ज़ीरो कर दो। जहाँ जहाँ एक्स माइनस तीन रहेगा उसको ज़ीरो करो। ए गुणे ज़ीरो और बी गुणे ज़ीरो, क्योंकि इसमें भी एक्स माइनस तीन है, ज़ीरो हो जाएगा। इन दोनों में भी किसी में एक्स माइनस तीन है तो ये भी ज़ीरो ए गुणे ज़ीरो, बी गुणे ज़ीरो हो गया। ए गुणे ज़ीरो प्लस बी गुणे ज़ीरो प्लस सी वाले में दिमाग लगाना है। इसमें एक्स माइनस तीन नहीं है तो एक्स मान प्लस तीन रखिए, तो प्लस तीन में से एक जाएगा दो, और तीन में से दो जाएगा एक, तो सी गुणे दो और गुणे एक, समझे ना भाई, डायरेक्ट किया हूँ। यहाँ रखा मैंने तीन में से एक घट गया आया दो, और तीन में से दो गया एक, यानी दो इसमें से एक इसमें से आएगा, इसी नाते दो और एक, तो यहाँ आठ बराबर ये तो सब ज़ीरो हो जाएँगे, इनको लिखने की ज़रूरत है नहीं। तो टू का वन में गुणा करेंगे टू, और टू गुणे सी टू सी, क्या हो जाएगा टू सी, दो से आठ काट देंगे, आठ बटे दो बराबर सी, तो दो से आठ काटेंगे सी बराबर क्या आ जाएगा चार। तो इस तरह से ए बी सी का मान आ गया, ठीक है, ए बी सी का मान आ गया। अब नहीं कुछ करना भाई, अब हमें वो काम करना है जहाँ पे हमने ए बी सी पहले बार लिखा था। तो इकट्ठा कर लो, ए बी सी का मान क्या है, ध्यान दो, ए का मान एक, बी का मान माइनस पाँच, सी का मान चार, एक माइनस पाँच चार, एक माइनस पाँच चार, ए का मान एक, बी का मान माइनस पाँच, सी का मान चार। रखना कहाँ है, इसी में रखना है। ये लाइन पूरा लिखेंगे हम, थ्री एक्स माइनस वन बटे क्या लिखेंगे, थ्री एक्स माइनस वन बटे लिखेंगे यहाँ थ्री एक्स माइनस वन बटे x minus one, x minus two, x minus three, और बराबर क्या था, ए बटे एक्स माइनस वन था, बी बटे एक्स माइनस टू था, और सी बटे एक्स माइनस थ्री था, ठीक है। अब ए बी सी का मान ये देख के यहीं से लिख लो और समाकलन का सिंबल लगा दो, थ्री एक्स बटे x minus one, x minus two, x minus three, समाकलन का सिंबल और बराबर समाकलन सिंबल, ए का मान एक ले लो, एक बटे x minus one d x, B का मान माइनस पाँच, तो प्लस यहाँ माइनस आ रहा है तो माइनस ऐसे लिखेंगे पाँच, ठीक है। और सी का मान क्या चला, चार है, चार बटे एक्स माइनस तीन। समाकलन इन सबका तो आपको आता ही है यार, तीनों का उत्तर धड़ाधड़ बोल दोगे, एक बटे एक्स का लाख एक्स, पाँच बटे एक्स का पाँच लाख एक्स, चार बटे एक्स का चार लाख एक्स, तो चार बटे जो भी है बता देंगे आप। एक बटे एक्स का क्या होगा, लाख एक्स माइनस वन, ये पाँच लाख एक्स माइनस टू, और ये क्या हो जाएगा चार लाख एक्स माइनस तीन। ऐसे छोड़ देंगे तभी भी उत्तर माना जाएगा, बट अगर ऐसे नहीं आया है तो मैं आपको लाग का नियम समझा दूंगा। देख लीजिए, ये ऐसे ऐसे ही आ गया है बुक में, ठीक है, बुक में ऐसे ही आ गया। दो गो रहता तो ऊपर नीचे कर देते, तीन गो चार गो रहता ऐसे रहने दो, फैला फैला ही रहने छोड़ दो। समझ में आया सब बच्चों?
सोनिया को आ गया समझ में, संध्या को भी समझ में आ गया। दो तीन लड़कियाँ हैं जो शाम वाले बैच में पढ़ती हैं। एक अंजलि ठाकुर है, वो भी कंपार्टमेंट की है लेकिन शाम में पढ़ती है, मतलब स्लो वाले बैच में। आरिफ हुसैन को भी आ गया, आकाश जैन को, ब्रजेश यादव को, श्याम को, अभय को, निर्वांशु, पंकज, और ऊपर दिखाएँ कमेंट। चलिए, आज आंशिक भिन्न आपने सीख लिया, आशिक भिन्न सीखा आपने, आशिक वाला भिन्न, ठीक है। चलिए बच्चों।